नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel easily explained everything में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Power Transformer और Power Transformer के constructional features की। स्क्रीन पर आपको एक छोटा Power Transformer दिखाई दे रहा होगा। Power Transformer को डिटेल में जानने से पहले हम इस Transformer पे इसके कंस्ट्रक्शन पार्ट्स को केवल देख लें। Transformer का जो मेन पार्ट होता है वो होता है Transformer tank. ये जो लोहे का बॉक्स दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर आपको, इसे कहते हैं Transformer tank. Transformer की प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग इसी के अंदर होती है और यह टैंक कंप्लीटली ऑयल फिल्ड होता है और सील्ड पैक होता है, यानी इसके अंदर जो ऑयल होता है वो बाहर के एयर के संपर्क में नहीं आता है। इस Transformer tank के अंदर पड़ी हुई प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग्स के टर्मिनल को bushing के द्वारा इस Transformer के बाहर निकाल लिया जाता है। आपको एक साइड के bushing को हम LV Bushing कह रहे हैं और दूसरे साइड की bushing को HV Bushing कहते हैं। ऐसा मात्र इसलिए कहते हैं क्योंकि Transformer का प्रयोग हमेशा वोल्टेज को या तो स्टेप अप करने के लिए यूज होगा या स्टेप डाउन करने के लिए होगा। तो जिस भी साइड का वोल्टेज कम होगा उसे LV side कहेंगे और जिस भी साइड का वोल्टेज ज़्यादा होगा उसे HV side कहेंगे। Transformer का अगला महत्वपूर्ण पार्ट होता है Conservator tank. इसका क्या काम है इसके बारे में हम आगे के स्लाइड्स में देखेंगे। और इस Transformer को जब ऑपरेट किया जाता है तो इसके टैंक के अंदर भरा तेल गर्म होने लगता है। इस टैंक के अंदर का तेल गर्म होने लगता है। उस तेल को ठंडा करने के लिए इसमें एक radiator लगा होता है और Transformer का अपना एक कंट्रोल, कंट्रोल पैनल होता है। तो आइए Transformer के कंस्ट्रक्शन फीचर को डिटेल में देखते हैं। Power Transformer को बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक लोहे के बक्से की ज़रूरत है। इस बक्से के अंदर प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग डाल देते हैं तथा उसके टर्मिनल्स को यहाँ पर ला करके जैसा कि स्क्रीन, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है छोड़ देते हैं। अब ये Transformer की वाइंडिंग और Transformer tank के बीच जो जगह है वहाँ पर इंसुलेशन के लिए एयर है, परंतु एयर में मॉइस्चर कंटेंट आ सकता है और एयर का ब्रेकडाउन वोल्टेज भी कम होता है और कोरोना इफेक्ट भी हो सकता है इसके एज पर, इसलिए इस टैंक को कंप्लीटली ऑयल से फिल्ड कर देते हैं। जब ये टैंक कंप्लीटली ऑयल से फिल्ड हो जाता है तो इस टैंक को सील कर देते हैं ताकि बाहर की नमी इस ऑयल में मिक्स ना हो सके। और इस ऑयल को इस टैंक में भरने से पहले उसके अंदर के सारे मॉइस्चर को और मैकेनिकल इम्प्योरिटीज़ को बाहर निकाल दिया जाता है।
अब चूंकि ये Transformer tank कंप्लीट सील हो गया है तो ये जो टर्मिनल्स थे, ये जो हमारे सेकेंडरी और प्राइमरी साइड के टर्मिनल्स थे, इनको बाहर निकालने के लिए एक ऐसे अरेंजमेंट की ज़रूरत थी जो इस टैंक के ऑयल को बाहर की एयर से तो सील रखे, परंतु इस लीड को सेफली बाहर निकाल सके। तो उस अरेंजमेंट का नाम होता है bushing. आपको स्क्रीन पर प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग के टर्मिनल्स को हम bushing के द्वारा बाहर निकाल लेते हैं। अब जब ये Transformer को हम ऑपरेट करेंगे, जब ये Transformer वर्किंग में होगा तो इसके अंदर का तेल गर्म होगा। तो उस तेल को ठंडा करने के लिए हम एक अरेंजमेंट लगाते हैं जिसे रेडिएटर कहते हैं। रेडिएटर में कुछ नहीं होता है, सिंपली जैसा कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, हम पाइप से, ये पाइप से कनेक्ट करके एक टॉप में पाइप कनेक्ट कर देते हैं, एक बॉटम में, और उसके बीच में पतली पतली समझ लीजिए पाइपें लगा दिए हैं या पतले पतले प्लेट्स बना दिए हैं जिनके अंदर से ऑयल फ्लो हो सके। जब ये ओपन में होते हैं और इनके बीच से, इन प्लेट्स के बीच से जब हवा क्रॉस करती है तो तेल को ठंडा कर देती है। और इस तेल के सर्कुलेशन को बनाए रखने के लिए कोई भी अलग से अरेंजमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। जब ये Transformer ऑपरेट होता है और उसके अंदर का तेल गर्म होता है तो ऑटोमेटिकली नेचुरली गर्म तेल ऊपर की ओर आएगा और वो इस पाइप के थ्रू होते हुए, इन रेडिएटर्स के थ्रू होते हुए बॉटम में पुनः इंटर कर जाएगा। जब ये तेल इन रेडिएटर्स के थ्रू पास करेगा तो बाहर की हवा इसे ठंडी कर देगी और नीचे से पुनः Transformer में ठंडी, ठंडे तेल का प्रवेश होने लगेगा। अब कभी-कभी क्या होता है कि ये Transformer इतने बड़े होते हैं और गर्मी के दिनों में बाहर का टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है कि नेचुरल इन रेडिएटर्स में नेचुरल कूलिंग नहीं हो पाती है। इसके लिए इनमें एडिशनल फैंस लगा दिए जाते हैं जो फोर्स कूलिंग करके तेल को ठंडा करके नीचे की ओर भेजते रहते हैं। अब जब ये Transformer ऑपरेट होता है तो हमें सेकेंडरी साइड का वोल्टेज कांस्टेंट चाहिए। सेकेंडरी साइड का वोल्टेज तभी कांस्टेंट होगा जब प्राइमरी साइड का वोल्टेज कांस्टेंट होगा, परंतु यह कह पाना बहुत इम्पॉसिबल होता है कि आपके इस प्राइमरी साइड का वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट रहे। अगर प्राइमरी साइड का वोल्टेज चेंज होगा तो सेकेंडरी साइड का वोल्टेज भी चेंज हो जाएगा। इसको मेंटेन करने के लिए इस Transformer में एक प्रोविज़न होता है कि हम प्राइमरी और सेकेंडरी के टर्न रेशियो को चेंज कर दें, जिससे कि सेकेंडरी का वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट रहे। उस अरेंजमेंट को कहते हैं OLTC।
ऑन लोड टैप चेंजर, ये डिवाइस वैसी ही होती है कि अगर N1 और N2 का रेशियो मान लीजिए 5 आना चाहिए और किसी वजह से वोल्टेज गड़बड़ हो रहा है, कम ज़्यादा हो रहा है, तो वो N1 by N2 के रेशियो को ऐसे ही मेंटेन कर देता है कि सेकेंडरी साइड का वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट रहे। अब इस Transformer में हमने तेल भर दिया, इस Transformer में तेल को ठंडा कर दिए, परंतु उस तेल के टेम्परेचर को कांस्टेंट, ये जो इस टैंक में पूरा तेल भरा हुआ है, इस तेल के टेम्परेचर को कांस्टेंट रख पाना बड़ा मुश्किल है। कभी-कभी ये चांसेस हो सकते हैं कि इस टैंक का जो तेल है वो इतना ज़्यादा हो जाए कि वो टैंक को फाड़ दे और बाहर निकल जाए, या इतना कम हो जाए कि टैंक के अंदर वैक्यूम क्रिएट हो जाए। तो ऐसा ना हो, इसलिए इस टैंक के ऊपर एक Conservator tank लगाया जाता है। इस Conservator tank का काम, ये Conservator tank जब इस Transformer, जब इस Transformer में हम तेल भरते हैं तो इतना भरते हैं कि इस Conservator tank का आधा पोर्शन फिल हो जाए। अब जब ज़्यादा Transformer ऑयल गर्म हो जाएगा और वो एक्सपेंड होगा तो इस Conservator tank को भर देगा। अगर ठंडी का दिन हो गया और Transformer का ऑयल जो है ज़्यादा ठंडा हो गया तो वो Conservator tank से ऑयल को सक करके अंदर ले लेगा। परंतु अब एक और समस्या थी कि जब Conservator tank में ऑयल का लेवल चेंज होगा तो वही समस्या Conservator tank में आएगी। अगर इसके अंदर तेल भरते जाएँगे तो ये ब्लास्ट कर जाएगा, और अगर तेल इसके अंदर से कम होगा तो वैक्यूम क्रिएट होगी, तो ये बाहर से पिचकने लगेगा। तो इसके लिए इस Conservator tank में एक Breather अरेंजमेंट होता है। Breather अरेंजमेंट ये होता है कि इस Conservator tank के टॉप से, टॉप से बॉटम की ओर एक पाइप लाते हैं जिसे Silica gel के थ्रू ओपन एयर में छोड़ देते हैं। ये जो स्क्रीन पर आपको इस समय Breather दिखाई दे रहा है, ये Breather वैसे ही है जैसे कि हम सांस लेते हैं। जब इस कन-, जब इस टैंक में तेल ज़्यादा होने लगता है तो वो इसके थ्रू Conservator tank में भरता है और Conservator tank के खाली जगह को भरने लगता है। इसके अंदर की जो हवा है वो इस पाइप के थ्रू इधर से होकर के बाहर निकल जाती है। बाहर निकलते समय तो कोई दिक्कत नहीं है, परंतु अगर ठंडा होने से अगर इस टैंक में ऑयल का लेवल कम होने लगा तो Conservator से जरूरी ऑयल नीचे की ओर आएगा और इस Conservator में और एयर के लिए स्पेस बनेगी। वो एयर अगर डायरेक्टली हम Conservator tank में डालेंगे तो एयर सीधे-सीधे ऑयल के संपर्क में आएगा और इसमें मॉइस्चर मिक्स कर देगा, जिससे कि Conservator tank का ऑयल ख़राब हो जाएगा। और इनडायरेक्टली ये कह सकते हैं कि इस Transformer के अंदर का ऑयल मॉइस्चराइज हो जाएगा। उस केस में बाइंडिंग फेल्योर के चांसेस बढ़ जाते हैं।
तो ये Conservator जो एयर सक करता है वो एक Breather के थ्रू हो करता है। इस Breather में एक फ्लास्क में Silica gel भर देते हैं। Silica gel की प्रॉपर्टी ये होती है कि इसके अंदर से जब भी एयर सक होगी तो उसके अंदर जो भी मॉइस्चर है, ये जो हमारा Silica gel है इसके थ्रू जब भी एयर पास होगी ये सारे के सारे मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेगा और इसके अंदर, इस Conservator tank के अंदर मॉइस्चर फ्री एयर को भेजेगा। नॉर्मली ये Silica gel का कलर ब्लू होता है और जब ये कंप्लीटली मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है, जब ये कंप्लीटली मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है तो इनका कलर पिंक हो जाता है। तो समय-समय पर मेंटेनेंस में इनको खोल के धूप में रख करके इनका मॉइस्चर को उड़ाना पड़ता है, बाहर निकालना पड़ता है। Power Transformer में एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ लगी होती है जिसे कि जो कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, इसे कहते हैं बुखोज रिले। ये Transformer tank और Conservator tank के बीच में लगा होता है। ये बुखोज रिले बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस Transformer के प्रोटेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है। ये बुखोज रिले इस Transformer में जब ऑयल गर्म होता है तो ऑयल इवेपोरेट होता है। इवेपोरेट होने पर ये बुखोज रिले उस ऑयल को कैप्चर करता है। नॉर्मल ऑपरेशन में बहुत कम मात्रा में, बहुत कम मात्रा में वेपोरेशन होता है और ये बुखोज रिले और ये बुखोज रिले उसे कैप्चर करके रिलीज करता है। परंतु अगर इस Transformer की इस वाइंडिंग में कभी भी किसी तरह की फ्लैशिंग या फॉल्ट आए तो सडनली बहुत ज़्यादा वेपर बनता है और ये बुखोज रिले उसको सेंस करता है और Transformer को ट्रिप करा देता है। अगर बुखोज रिले ट्रिप हुआ है तो ये मान के चलिए कि आपकी वाइंडिंग में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम आया है। अब थोड़े से एक्चुअल के बड़े Power Transformer को हम देख लेते हैं। ये Transformer इन्हें इतने बड़े होते हैं कि इन्हें कम से कम 150 से 200 चक्के वाले ट्रकों में लाद करके, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, लाद कर लाया जाता है। और इन्हें Transformer यार्ड या स्विच यार्ड जहां भी आप जाएंगे वहां पर रेलवे ट्रैक होता है। रेलवे ट्रैक पर अनलोड करके और चैन पुली की सहायता से खींच खींच कर पोजीशन पर ले जाया जाता है। जब ये एक बार पोजीशन पर पहुंच जाते हैं तो ये देख रहे होंगे इनके व्हील को लॉक कर दिया जाता है ताकि अब ये अपनी जगह से न हिले। Transformer के जो bushing की हम बात कर रहे थे, ये देखिए ये प्राइम, ये प्राइमरी bushing है इस Transformer का और सेकेंडरी bushing आपको टॉप से दिखेगा जिधर बस डक्ट लगे हुए हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि सेकेंडरी साइड में बस डक्ट हो और प्राइमरी साइड में जो है नॉर्मल नेचुरल ओपन वायर से कनेक्टेड हो। ये जस्ट डिपेंड करता है कि Transformer का उपयोग क्या है, कितने रेटिंग का है और कहाँ पे लगा है। बहुत सारे ऐसे भी Transformer आते हैं जिनमें दोनों ही साइड में ओवरहेड वायर कनेक्ट होते हैं Transformer की bushing से। इसके बाद आप ये देख लीजिए, ये जो वो फैन है जो मैंने radiator पे दिखाया था कूलिंग के लिए, और ये Conservator tank है। आपको और करीब से दिखाते हैं स्क्रीन पर, ये Conservator tank है और ये वो Silica gel है जो नमी एब्जॉर्ब करके अपना कलर चेंज कर चुका है। मतलब ये Breather का काम करते करते अब इसका टाइम ख़त्म हो चुका है। ज़रूरी है कि इस समय Transformer को शट डाउन ले करके इस Silica gel के अंदर से मॉइस्चर को निकाल दिया जाए।
इस वीडियो में बस इतना ही। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।